हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है red rot of sugarcane, यानी गन्ने में होने वाला लाल सड़न रोग। फ्रेंड, आज हम जानेंगे कि गन्ने में ये जो कैंसर जैसा डिजीज़ होता है वो कैसे होता है, उसके क्या लक्षण होते हैं और इसको रोकने के क्या उपाय होते हैं। तो फ्रेंड, जो ये पहले सबसे पहले हम जानते हैं कि ये पाया कहाँ जाता है। कोलिटोट्राइकम फैल्केटम का जो पूर्ण अवस्था होता है वो ग्लोमेरेला ट्यूकोमैनेंसिस, जिसे हम एस्कोमाइकोटिना के ऑर्डर्स जिसको स्फेरियल्स में बोलते हैं, उसमें वर्गीकृत किया गया है। और इसका जो एशाई है वो सेवेंटी से वन फिफ्टी म्यू लंबा तथा फिफ्टी से सेवेंटी म्यू चौड़ा होता है। और कोलिटोट्राइकम जो होता है इसकी जातियाँ सारे खेतिहर पौधे जैसे कि गन्ना हो गया, कपास हो गया, सेम, ज्वार, बाजरा, प्याज आदि पर परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। और ये जातियाँ अनेक महत्वपूर्ण बीमारियाँ पैदा करती हैं। फ्रेंड, इन जातियों द्वारा जनित बीमारी को आमतौर पर हम एंथ्रेक्नोज बोलते हैं। और इस रोग में परपोषी के संक्रमित ऊतकों की वृद्धि अवरुद्ध हो जाती है, जिसे हाइपोप्लेशिया बोलते हैं। भारत में ये रोग सभी गन्ना उत्पादक क्षेत्रों में पाया जाता है। ईयर 1939 तथा 1942 में ये रोग उत्तरी तथा पूर्वी भाग में व्यापक रूप में फैला था, जिसके कारण गन्ने की उपज जो होती थी वो अत्यधिक प्रभावित हुई। इस रोग के लक्षण पौधे के सभी वायवीय भागों पर दिखाई देते हैं। फ्रेंड, आइए हम जानते हैं इसका सिस्टमेटिक पोजीशन क्या होता है। तो फ्रेंड, ये किंगडम माइकोटा का सदस्य होता है और डिवीज़न इसका you mycota होता है। सब डिवीज़न है ड्यूटेरोमाइकोटा, क्लास है इसका कोइलोमाइसिटीज, ऑर्डर है मिलेनकोनियल्स, फैमिली है मिलेनकोनिएशी, जीनस है इसका कोलेक्ट्रोट्राइकम और स्पीसीज जो होता है वो है फैल्केटम। इसका कॉमन नेम होता है फ्रेंड रेड रूट। और इसका वेजिटेटिव स्ट्रक्चर जो होता है फ्रेंड, कोलिटोट्राइकम का जो थैलस होता है वो सेप्टा युक्त होता है, यानी इसमें पट पाए जाते हैं। ये एक केंद्रकीय होता है, रंगहीन होता है और शाखा युक्त कवक सूत्रों का बना होता है। ये कवक सूत्र बहुशाखित होकर एक कवक जाल बनाते हैं, यानी इनमें जो ब्रांचेज होते हैं वो बहुत सारे होते हैं, जो कि एक जाल के रूप में व्यवस्थित होते हैं और इनका कवक जाल पोषक पौधों में अंतःकोशिकी या फिर अंतराकोशिकीय होता है। इसमें ग्लाइकोजन तथा तेल की बूंदें पाई जाती हैं। अवस्था के बढ़ने से ये कवक सूत्र जो होते हैं वो गहरे रंग के मोटिका, मोटी कोशिका भित्ति वाले हो जाते हैं। इनका जो कलर है वो बहुत गहरा हो जाता है और इनकी भित्ति जो है वो बहुत मोटी होती है। फ्रेंड इनमें कोशिका द्रव्य जो होता है वो सघन मात्रा में पाया जाता है और इनके कोशिका द्रव्य में रखी जो तेल की गोलिकाएँ हैं वो और भी अधिक घनी हो जाती हैं। मोटी भित्ति वाले कवक सूत्र आपस में गूंथ कर घनी संरचना बनाते हैं, जिसे हम स्ट्रोमा बोलते हैं। और ये संरचना स्टोमेटा से बाहर निकल आता है। फ्रेंड, इसका जो रिप्रोडक्शन होता है, रिप्रोडक्शन में इस कवक में कोनिडिया के द्वारा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है वो एब्सेंट होता है। और इसके जो लक्षण होते हैं फ्रेंड, लक्षण कोलिकोट्राइकम द्वारा होने वाली जो एंथ्रेक्नोज बीमारी होता है उसके लक्षण मतलब पहला होता है फ्रेंड, ये बीमारी पत्ती, तना, शाखाओं तथा फलों पर दिखाई देते हैं और इस बीमारी में लाल या भूरे रंग के धब्बे बन जाते हैं और ये धब्बा जो होता है वो धीरे धीरे बड़ा होकर गोलाकार बन जाता है, जैसा हमें स्ट्रक्चर में दिखाई दे रहा है। इन धब्बों के केंद्र में गहरा लाल भाग होता है तथा परिधि पर हल्का लाल भाग होता है। परिपक्व जो धब्बे होते हैं उनमें कुछ भूरे अथवा काले रंग के कण भी दिखाई देने लगते हैं। अंत में जो प्रभावित भाग होता है फ्रेंड वो सूखने लगता है तथा इसकी जो पत्तियां होती हैं वो पीली पड़ जाती हैं। गन्ने के लाल बिगलन यानी Red rot नामक जो रोग होता है उसमें कवक तना एवं पत्तियों को प्रभावित कर देता है और इस रोग में तना सड़ना आरंभ कर देता है, यानी जो गन्ने का स्टेम होता है वो सड़ने लगता है तथा बाहरी छिलका भद्दा दिखाई देने लगता है। यदि रोगग्रसित पौधे के तने का खो तने को अगर हम खोलते हैं तो तने का जो इंटरनोड होता है पर्वसंधि वो लाल दिखाई देने लगता है। संवहन ऊतकों में लाल धारियाँ बहुत स्पष्ट रूप से दिखाई देने लगता है और संक्रमण से जो शर्करा होता है वो अल्कोहल में बदल जाता है, जिससे संक्रमित तने से एक विशेष प्रकार की गंध उत्पन्न होने लगती है और पत्तियाँ इसकी सूख कर गिर जाती हैं। फ्रेंड, आइए हम जानते हैं इसको कंट्रोल करने के क्या उपाय होते हैं। पौधों की प्रतिरोधक किस्में अगर हम उगाते हैं तो इसे कंट्रोल किया जा सकता है, यानी ऐसे प्लांट्स जो कि मतलब अगर हम उसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता वाले प्लांट्स को अगर लगाते हैं तो इस का नियंत्रण हो सकता है। दूसरा होता है रोगग्रस्त पौधों को उखाड़ कर जला देना चाहिए, जिससे जो अन्य पौधा अगर लगता है तो वो संक्रमित नहीं होगा। तीसरा होगा उचित फ़सल चक्र अपनाना चाहिए और नेक्स्ट होगा अच्छे रोग रहित बीज ही हमें बोने चाहिए और बीमारी दिखाई देते ही उसमें फंजीसाइड का छिड़काव करना चाहिए और इस बीमारी के लिए बोरडिक्स मिश्रण उपयुक्त होता है और ये मिश्रण हमें 10 से 15 दिन के अंतराल पर छिड़कना चाहिए। तो फ्रेंड, ये थे Red rot sugarcane के कंट्रोल होने के उपाय।